तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब के चैनल में। अगर आपके पास मेल आईडी है और उसका password भी आपको याद है और आपका जो password है वो किसी के हाथ लग गया है या फिर कोई आपका मेल आईडी जो है वो password से आपका यूज कर रहा है, तो आप चाहते हैं उस password को चेंज करना, तो मेल आईडी के password को कैसे चेंज करते हैं उसी के बारे में ये वीडियो है दोस्तों। यहाँ पे सीधे क्या करिए, क्रोम ब्राउज़र ओपन करिएगा, आपके फ़ोन में होगा क्रोम ब्राउज़र, तो इसको ओपन करिएगा और यहाँ पे क्या सर्च करिएगा, गूगल डॉट कॉम यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा। यहाँ पे जो मैं लिख रहा हूँ एकदम ऐसे ही लिखना है आपको भी, गूगल डॉट कॉम आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप गूगल डॉट कॉम सर्च करेंगे यहाँ पे आपको साइन इन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और उस मेल आईडी से लॉगिन हो जाना है। यहाँ पे मेल आईडी डाल देता हूँ मैं और password डाल के लॉगिन होता हूँ। यहाँ पे मैं मेल आईडी भी डाल दिया और यहाँ पे मैं password भी डाल के आगे लॉगिन हो जाऊँगा। यहाँ पे आप भी मेल आईडी डाल के password डाल के यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, password डाल के लॉगिन हो जाता हूँ। यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र में आपको लॉगिन हो जाना है, उसके बाद आपको password change करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे password डाल दिया हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं नेक्स्ट पे क्लिक किया दोस्तों, थोड़ा सा इंतज़ार करना है। इंतज़ार करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। यहाँ पे ऊपर में मेरा लॉगिन हो चुका है। यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है कुछ तो सेव पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे देखिए आपका जो लॉगिन है वो हो चुका है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों थोड़ा सा इंतज़ार करना है। इंतज़ार करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों कुछ ऐसा आ रहा है। यहाँ पर लोगो आपका जो दिखाई देगा, लोगो जैसे ही आपका दिखाई देने लगता है यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ पर क्लिक करने के बाद न्यू टैब लीजिएगा। न्यू टैब लेने के बाद यहाँ पर सर्च करिएगा माई गूगल अकाउंट, यही आपको सर्च करना है, माई गूगल अकाउंट। यहाँ पे देख लीजिए स्पेलिंग माई गूगल अकाउंट का। ये जैसे ही सर्च करेंगे दोस्तों थोड़ा सा आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए साइन इन गूगल अकाउंट जो लिखा रहता है उस पर ही आपको क्लिक करना है। साइन इन गूगल अकाउंट देखिएगा और my account Google dot com, ये देखिए दोस्तों my account Google dot com और साइन इन गूगल अकाउंट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका जो आईडी है पहले से ही लॉगिन होगा वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो आईडी है मेरा ओपन हो गया। यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा नीचे आइएगा। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है, ऊपर में आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है password change करने का। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे देखिए password, थोड़ा सा नीचे आएंगे password मिलेगा और लास्ट चेंज आपका डेट दिया होगा जब लास्ट बार आप चेंज किए होंगे। यहाँ पे password पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप password पे क्लिक कर देते हैं यहाँ पे आपका जो मेल आईडी है वो खुल करके यहाँ पे न्यू password और कंफर्म password आ रहा है। यहाँ पे आपको न्यू password डाल देना है और यहाँ पे कंफर्म password पे क्लिक कर देना है और उसके बाद चेंज password पे जैसे ही आप क्लिक कर देते हैं यहाँ पे जो आपका password है दोस्तों वो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे जल्दी से मैं कर लेता हूँ, दोनों में सेम password डालना है। यहाँ पे आप password लिखिएगा, उसी को दोबारा यहाँ पे लिख देना है नीचे। तो यहाँ पे मैं password डाल देता हूँ।
यहाँ पे दोस्तों मैं क्या किया हूँ, नाम के साथ अपना नाम यहाँ पे लिखा हूँ पासवर्ड में, और यहाँ पे कुछ नंबर लिखा हूँ और नंबर के बाद एट द रेट लिखा हूँ। यहाँ पे ऐसा कुछ पासवर्ड बनाया हूँ जिसमें क्या हुआ, मेरा सिंबल भी एक लग गया है, नाम भी आ गया है और यहाँ पे एक नंबर भी आ गया है, जिससे आपका पासवर्ड जो होता है स्ट्रॉन्ग बनता है। और यहाँ पे मैं नया पासवर्ड बना लिया हूँ, जो, जो पासवर्ड यहाँ पे मैं लिखा हूँ वही मैं नीचे कन्फर्म पासवर्ड में भी लिख दिया हूँ। सही चेंज पासवर्ड पर क्लिक और पासवर्ड वाज चेंज। अब दोस्तों मेरा जो पासवर्ड है इस mail id का वो चेंज हो चुका है। यहाँ पे बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताने की कोशिश किया हूँ। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक और चैनल पर नया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।